हाई विनर्स आई होप यौल आर वेल दिस साइड राजी वानन्द वलकम तो क्रिप्टो मार्ग यूट्यूब चानल क्रिप्टो का रास्ता विनर्स वीडियो में बात करने आये है टेरा लूना के बारे में टेरा लूना लास्ट 24 आर के अंदर लगभग जो इसका हाई प्रा अभी हाई चल रहा है अब 317% कोई बहुत बड़ा हाईक नहीं है क्योंकि इस ताइम पर जो प्राइज चल रहा है न आर में डॉट के बाद 01 की सीरीज चल रही है लेकिन लास्ट 24 आर में आज सुबे 4 बजे ये प्राइज डॉट 52 जा चुका था अब आप ये देखिए कि टेरा लूना ने कहीं न कहीं पर वापसी तो कर ली है लेकिन अभी ट्रेडिंग का क्या होने वाला है और बिनांस की तरफ से क्या अपडेट आया है टेरा यूएस्ट की तरफ से क्या अपडेट है इसके लिए इस वीडियो को लास्ट तक जुरूर देखिएगा त्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को टेरा लूना से रिलेटिड बहुत ही जादा इंट्रस्टिंग अपडेट शेर करने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे बहले बात करते हैं टेरा यूएस्ट के ओफिशल ट्विटर प्रोफाइल के बारे में 19 आर्स पहले एक ट्विट किया गया टेरा ब्लॉक्चेन है रिजूम ब्लॉक प्रोडक्शन मतलब जो टेरा लूना की ब्लॉक्चेन थी जिसको बोला जा रहा था ब्लॉक के एड्रेस के साथ के वो होल तो चुकी है फाइनली टेरा लूना की ब्लॉक्चेन को रिजूम कर दिया ग native chains मतलब कही न कहीं पर Terra Luna की blockchain ने ये Terra Luna के founders ने clear कर दिया कि जो blockchain के अंदर hold की problem आई थी वो hold की problem अब resume हो गई है अब इसका impact मैं आप लोगों को Binance के CEO पर क्या पड़ा और Binance के CEO ने क्या statement दी चलिए एक बार Binance का official Twitter profile भी देख ले ये है Binance के CEO का official Twitter profile 19 hours पहले Terra UST की तरफ से official Twitter profile पर लिखा आता है कि block production को resume किया गया है उसके ठीक 3 गंटे बाद यानि कि Binance के CEO ने 16 गंटे पहले एक और tweet किया और उस tweet में लिखा Luna blockchain resume no more minting and deposit withdrawal and trading resume मतलब कही न कहीं पर Binance पर withdrawal और trading को दुबारा से start कर दिया गया ये शायद पहली बार सुनने में आया है कि Binance ने किसी coin को dealist किया है और dealist करने के बाद within 24 hour उसको दुबारा से list कर दिया लेकिन इस tweet के अंदर एक बहुत important चीज लिखी गई है जो आप लोगों को ध्यान में रखना बहुत जुरूरी है please do not buy a coin just because trading is on मतलब एक trading on होना का simple ये reason नहीं है कि आप coin को buy कर सकते हैं D.Y.O.R do your own research आप देखिए कहीं न कहीं पर Binance के CEO ने अपने traders को अपने holders को अपने user को satisfy तो कर दिया कि trading start हो गई लेकिन इस tweet के अंदर एक interesting line ये डाल दी कि आप अपनी research खुद करो और मेरे कहने से ये मतलब नहीं है कि trading start हो गई तो आप buy कर सकते हो coin अब आप इसका क्या मतलब निकालेंगे मतलब Luna ने blockchain को 15 घंटे में सही भी कर दिया सही करने के बाद Binance को message भी भेज दिया Binance के CEO ने भी उसको trading को start कर दिया दुबारा से और उसके बाद बोल दिया कि अपनी research करो और उसके बाद देखो trading करनी है या नहीं करनी है मतलब आज world की largest exchange ने पूरी responsibility holders पर डाल दिया हो सकता है कल को दुबारा यह halt हो जाए या फिर कुछ नया scam सुनने में आए और फिर से Binance पर trading बंद हो जाए अगर आप टेरा लूना बाय करना चाहते हो तो अब सारी की सारी responsibility holders पर डाल दी गई है Binance के CEO का official Twitter handle बता रहा हो दोस्तों आपको कोई छोटा मोटा Twitter handle नहीं अगर आप ध्यान से देखे यह simple लिखना D-Y-O-R do your own research यह बहुत बड़ी बात बन जाती है और इसके साथ-साथ यह भी लिख लिया please do not buy a coin just because trading is all यह चीज कभी XRP के लिए नहीं लिखी गई Cardano के लिए नहीं लिखी गई Ethereum blockchain के लिए नहीं लिखी गई Bitcoin के लिए नहीं लिखी गई Binance के लिए नहीं लिखी गई लेकिन Terra Luna के लिए लिखी गई क्योंकि आप भी जानते हैं last 48 hours, last 2 दिन में Terra Luna के साथ exactly हुआ क्या है तो it means extremely risk का coin बन चुका है Terra Luna Binance के CEO ने भी बिलकुल clear कर दिया है इसके इलावा अगर आप Terra Luna के अपडेट सुनेंगे ना Terra Luna UST Relisted on Binance as new data reveals movement of LFG Bitcoin reserves मतलब कही ना कही पर Terra Luna को Relist कर तो दिया गया है लेकिन Binance के CEO कहते हैं भईया अपनी research खुद कर लो मेरी कोई responsibility नहीं है अगर आपने coin buy किया और दुबारा से आपके साथ ये ऐसा हो गया तो completely आज की date में अगर आप Terra Luna की बात करें तो एक risk coin बन चुका है crypto market के अंदर अब यहां पर देखिए एक नई और statement आती है Terra Luna के founder की तरफ से do no की तरफ से says he is heart broken उनका दिल तूट गया है in new statement claim no UST और Luna sold during crisis मतलब जब यह crisis हुए है तो उसके अंदर को UST और Luna sold किया ही नहीं गया मतलब आप यह देख लीजिए कि अगर आप Terra Luna को buy करना चाहते है तो आपका खुद का पूरा risk है हाला कि पूरी की पूरी crypto market आज की date में risk factor बन चुकी है लेकिन Terra Luna से related ऐसी statements क्यों आ रहे हैं क्योंकि आपने देखा है एक stable coin world का top 10 rank का coin आज की date में most volatility वाला coin बन गया because of a halted because of a scam because of लोग तो यह भी सोच रहे हैं कि Terra Luna और Binance दोनों ने मिलकर कोई ना को scam किया है अब यह tweet करने का क्या मतलब था या तो आप trading own ही न करते अगर आपने trading own करी है तो आपने user को यह do your own research क्यों लिखके दिया और यह क्यों लिखके दिया कि हम trading तो own कर रहे हैं आपके लिए लेकिन आप buy करे या ना करें इसकी responsibility हमारी नहीं है मतलब world की largest exchange की CEO का यह tweet आना कई न कई पर negativity फैला रहा है लेकिन फिर भी trading start हो चुकी है और trading का अगर मैं आपको result दिखा हूँ तो last 24 hour के अंदर आप लोग इसकी trading volume देख लो 180% trading volume अब इसमें buy भी हो सकता है sell भी हो सकता है हो सकता है लोगों ने जिनों ने बहुत ही minimum amount में इसको खरीद लिया हो जब यह 3-0, 4-0 तक गया था और अब जैसी यह 1-0 पर आया high quantity में buy किया और उसको फिर sell out कर दिया और उनको benefit मिल गया लेकिन कई न कई पर अगर आज आपडेट देखे तो Binance में Luna का BUSD pair तो start हो चुका है और अभी तक Indian exchange की तरफ से कोई भी update नहीं है आप चाहे coin switch कुबेर की बात करें वहाँ deal list हो चुका है Sun crypto की बात करें वहाँ पर दिख जुरूर रहा है देख दोनों में रहा है coin switch कुबेर में भी दिख रहा है और कई न कई person crypto में भी दिख रहा है लेकिन दोनों की दोना exchange में भी trading start नहीं हुई है तो क्या पता trading कब तक start हो जाए यह हम कुछ कह नहीं सकते The reason is कि एक highly stable coin highly risk coin बन गया और coin market cap पर अब भी तक यह जो red line है न यह दोस्तों हटी नहीं है और यह red line साफ लिखा हुआ है कि एक extreme volatility वाला coin बन चुका है और अब गर आपको इसको buy करना है तो Binance के CEO का कहना है कि अपने research कर लो हम अपने research कहां से करें जब world की largest exchange अगर एक coin को highly risk वाला coin बता दे तो user कहां से research करें मतलब आज अगर user ने एक लाख रूपे दुबारा से लगाए just to buy Terra Luna और उनको लगा कि हमें हो सकता है 24 आर के अंदर यह price एकदम और hike पर जाए और अच्छा benefit हो जाए तो अगर Binance दुबारा से trading को stop कर देगा टेरा लूना में invest नहीं करना है यह totally आपके ऊपर छोड़ दिया गया है मत और इस particular tweet से मुझे यह भी महसूस हो रहा है कि कल को cardano के अंदर ऐसा को scam हो गया XRP में scam हो गया Solana में हो गया या आप बोले किसी और stable coin में हो गया तो Binance की तरफ से तो statement आ जाएगी साफ कि भी हमने trading own कर रखी है आप अपने research कर लो buy करो sell करो आपके उपर है we are not responsible इसे twitter profile पे CEO Binance के twitter profile पे 24 आर पहले ऐसे tweet आ रहे थे कि हम लोग अपने holders को अपने users को protect करने के लिए trading को close कर रहे है मतलब एक दिन पहले लिखा जाता है कि हम users की protection जानते हैं इसलिए हम लोग उने trading खतम कर दी और पांच ही घंटे बाद एक ट्विट कर दिया कि अगर आपको टेरा लूना buy करना है ना तो अपने research कर लो हम trading own कर रहे हैं तो कहां गई user का protection मतलब आज अगर user 10 लाग रुपे लगा दे क्योंकि इस price में 10 लाग रुपे मुझे पता है यहाँ पे इंडिया में कोई भी लगा देगा और इंडिया में छोड़ो global market में तो डॉलर चलता है भाई euros चलते हैं, pounds चलते हैं कोई भी लगा देगा 10 लाग रुपे लेकिन, world की largest exchange कहती है कि अपनी research करके ही coin को buy करना it means highly riskable coin बन चुका है लेकिन, अगर आप official twitter handle को देखें तो यहाँ तो साफ लिख दिया कि जो block production है, उसको resume कर दिया गया you can buy now pair अभी proper start नहीं हुआ trading proper start नहीं हुई है बहुत सारी exchanges में क्योंकि world की large exchange ने trading start कर दी है अब सारी चाहे आप Indian exchanges की बात करो या world में और जितनी भी exchanges है जो सारी की सारी balance को follow करती है सब trading को resume करने के लिए अपने step कर रही है, meetings कर रही है time to time liquidity को चेक किया जा रहा है और finally Terra Luna को वापसी लाने के तैयारी की जा रही है अब इन सबसे समझ तो यह आ रहा है कि Terra Luna ने वापसी कर तो ली welcome back हो चुका है crypto market में क्योंकि delist हो गया world की largest exchange से और दुबारा से list भी हो गया, relist भी हो गया 10-12 घंटे में लेकिन do your own research क्या कहोगे दोस्तों तो it means अब पूरी की पूरी crypto market ने users के उपर छोड़ दिया है, risk लेना है तो low, नहीं लेना तो मतलो, हमने जब चाहा था trading बंद कर दी थी, अब हमने लगा कि meeting की, हमें लगा कि नहीं, Terra ठीक है, पैसा जितना कमाना था, कमालिया उन्होंने अब हम लोगों ने trading own कर दी it's totally up to you क्या कहेंगे इसके बारे में क्या लगता है crypto market का future है क्या लगता है crypto market में विश्वास किया जा सकता है जब world की largest exchange के CEO simple सी line में बहुत कुछ बोल जाएं तो आपको लगता है कि आपको crypto market में invest करना चाहिए especially Terra Luna को buy करना चाहिए it's totally up to you thank you so much for watching this video and please do subscribe crypto mark youtube channel for more updates thank you so much